पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके हैं आप 80-85% टाइम प्रॉफिट कमा सकते हो वो भी इंट्राडे बेस पर तो पेपर पेन लीजिए रेडी हो जाईए लास तक देखिएगा ठेक है क्योंकि बहुत सारी इंपॉर्टेंट बाते हैं जिसमें आपका अपना नजरिया और मेरा अपना नजरिया होगा तो पहली बार किस्ट में 22 वीडियो की price action trading strategy आ चुकी है और अभी ये और भी जादा आने वाली है देखें इंपॉर्टेंट क्या है strike price कैसे लेना है कौन सी expiry लेनी है सारी information लेंगे एक example के साथ set करेंगे तभी तो आप बहतर समझ पाओगे तो जब बात option की आती है तो hedge की काफी strategy है जैस देबिट spread, credit spread, iron condor, butterfly, two leg और भी बहुत कुछ तो हम आज बात करेंगे short strangle की नाम आपने सुना होगा लेकिन असली हुक होता है strike price कैसे और कौन सा ले और वही strategy हम जानेगे तो बीना time waste किये सीधा short strangle क्या होता है उसका एक overview लेते हैं और तब strategy पर आएंगे अगर आप एक active stock market trader है तो हमारे whatsapp channel या telegram channel से जुड़ जाईएगा बहुत सारी update आती है link description में उमीद करते हैं कि आप जो youtuber live आये थे और इस live session में price action से जो learning दी थी कि nifty किस तरीके से breakout पे खरा है जो किस point तक जा सकता है फिर उपर में क्या resistance है जहां से गिर सकता है वो price action की learning आपने यहां ली होगे और market बिलकुल उसी तरीके से चला तो यह क्या है राज पहले तो proof देख लीजेगा और यही चीज सीखना चाहते हैं तो 25 मई की class join कर लीजेगा मैं चाहता हूँ कि आप live proof देखें तो आपको विश्वास होगा मेरी class क्यों join करना है क्योंकि बहुत सारे लोग सिखाते हैं तो इंसान को डर लगता रहे सीखें कोई सिखाएगा नहीं सिखाएगा तो यहाँ पर यह live क्या हो गया proof हो गया जिससे आप join करोगे तो आपको पता चलेगा 970-80-94-321 पे call कीजे क्या है smart money price action based देखें पैसा जो है ना price action में जो smart money आपको बिवकूब बनाता है और आपके पैसे को loot के ले जाता है सारा game वहीं नहीं है तो call कीजे टीम से बात कीजे 25 मही से class शुरू हो रही है ज्वाइन करके study material लेना ना भूले और बहुत सारी चीजे देते हैं वो सब कुछ ले ले जिसे class में मुलाकात है तो देखे sort strangle में one sort call और one sort put के साथ हम position create करते हैं both the option have same underlying stock and same expiry but different strike price यानी same stock, same expiry लेकिन जो strike price है वो अलग होती है ठीक है यहाँ पर condition क्या है यह करने का कि हमको यह लगता है कि या तो market sideways रहेगा या थोरा बहुत movement किसी भी side हो सकता है चाहे वो उपर के side हो या नीचे के side हो तो सबसे अच्छी बात क्या हो गई यही तो सब के सब जानते हैं कि किसी को पता ही नहीं कि किस side होगा तो sideways वाले में यहाँ पर यह बहुत बहतरीन काम करता है तो अब चलते हैं इसको live आपको दिखाता हूँ open interest के base पर कैसे strike price चूज करें trade के लिए ध्यान से देखिएगा और वीडियो को हो सके तो record कर लीजेगा या save कर लीजेगा या notebook में लिख लीजेगा जो step मै बताऊं आप कोई भी गलती ना करो हमें जाना है NSE की website पर वहाँ पर हमें जाना है derivatives पर और वहां आपको major indices के option और OI दिखेंगे तो चलते हैं NSE की website पर यह NSE की website है आपके सामने nseindia.com यहाँ पर हम derivatives में आ गए और जब हम यहाँ पर derivatives में आए तो सारे major index आपके सामने द दीख रहा है उनकी expires date दिख रही है, call put का type क्या है वो दिख रहा है, strike price दिख रहा है, LTP दिख रहा है, volume दिख रहा है, percentage change दिख रहा है, value दिख रहा है और यह है AI, open interest वो भी दिख रहा है और underlying value भी दिख रही है तो सबसे पहले तो कहां से देखना है और किस तरीके से ये दिखता है ये आपको सब दिख गया अब ये तो आप समझ गए अब यहाँ पर जो open interest है इनको highest to lowest के parameter पर fit करना है तो हम यहाँ पर click करेंगे तो अब ये देखो highest to lowest दो लाख 25,000 से एक लाख 94,000 एक लाख 80,000 तो highest to lowest में ये fit हो गया अब highest to lowest क्यों बोला क्योंकि हमें चाहिए ऐसा strike price जिसका open interest highest हो मतलब वहाँ जादा contract हुए हो अब nifty का example लेते हैं और एक call की strike और एक put की strike को लेते हैं ध्यान रहे दोनों ही strike same expiry की होनी चीए जो भी आता है उसको note कर लीजिए तो यहाँ पे open interest तो nifty में इसका जादा है 23,000 strike वाले का बट ये नहीं कर सकते हैं trading कुछ हो क्यों क्योंकि जो इसका LTP है वो सिर्फ सारे 5 का है यानि premium बहुत कम है तो इसमें trading का मतलब ही नहीं आएगा ये भी एक learning है note कर लो फिर क्या करेंगे हम ATM के पास का रखेंगे जैस 22,500 का price nifty का close है तो अब यहाँ पे देखते हैं तो put क्या है 22,400 का put है जो 1,92,000 का है तो पहला आपका identify हुआ 22,400 का put ठीक है उसके बाद दूसरा हम identify करते है 22,500 का call ठीक है दोनों में open interest भी हमने identify कर दिया ठीक है तो अब ये आपका identify हो गया बट करना क्या है आपको 22,600 वाला call बेचना है ठीक है और आपको 22,400 है 22,300 का put बेचना है यानि हमें 100 point का margin रखना है यह strategy है यही strategy का फरक जैसे हर इंसान अपनी accuracy अपनी चीज़ों पर काम करता है तो ये बहुत ज़ादा जरूरी है तो निफ्टी में हमने 100 point रखा जब bank निफ्टी में करते हैं इसी तरीके से तो वहां भी 100 point करते हैं बट 1500-200 point करने से भी और फायदा मिलता है बट निफ्टी में 100 point है तो इस तरीके से हमने इसमें position बनाई ये जो 100 point उपर नीचे किया है ना इसका सबसे बरा reason है profit की probability को बढ़ाना ठीक है और ऐसी कई सारी जीजे होती जो expertise से या experience से आती है जो मैं भी आपको दिखाऊंगा तो आपस्ट्रा पर है हम builder पे गए nifty as it is है future की जगा हमने option select किया उसके बाद आप ये देख लीजे कि यहां पर जो ये expiry थी वो 23 मई की थी ठीक है तो फिर से हम आ गए यहां पर हमने 23 मई select कर लिया अब देखिए 22,600 का क्या था हमारा कमेंट में जल्दी से बताईए call था जिसको हमने बेचा same option nifty 23 मई और 22,300 का put हमने बेचा verify कर लिजे 22,600 का call बेचा 22,300 का put बेचा तो पहले entry point समझ लेते हैं तब इसको explain करूँगा 9 बच के 45 मिनट पर जैसे ही NSE की website पर data दिखेगा आपको उसी समय position बनानी है जो सारे term condition बताएं हैं उसके आधार पर भूलिएगा मत कोई भी rule से compromise नहीं करना है जो बताया है उसके आधार पर और 9,45 पर हम position बनाते हैं अब इस strategy से हमारा profit दिख रहा है कि हमें 32,600 रुपे कमानी को मिलेंगे तो simple कहानी कि हमारे stop loss 1500 से 1600 रुपे का होगा 1 to 2 risk reward ratio में पहला दूसरा 22,170 से 22,729 के बीच में जब तक हैं हम profit में हैं यानि हमें एक काफी बड़ा range मिल गया जो यह हमने दूर का 100 point बढ़ाया था ना उसी का benefit है कि यह काफी बड़ा range मिला जिसे कि हमारे profit कमाने के chances बहुत ज़ादा बढ़ गए और 22,171 से नीचे या 22,729 से उपर market जाता है तभी हमें loss होगा और bank nifty में जैसे बताया था या तो 100 point या थोड़ा और बढ़ा कि 1,500-200 कर सकते हैं तो भी इसी तरीके से हम call put को sell करेंगे इसी तरीके से सारे parameter आएंगे जो profit दिखेगा उसका आधा का हमें stop loss कर लेगे क्योंकि हमें हमेशा 1-2 पे जाना है और ये जो range है वो हमेशा बढ़ा मिलेगा जिससे आपके chances बहुत ज़ादा रहेंगे profit के जो मैंने word use किया था ये 100 बढ़ाने का range है कि हमें profit मिलने के chance सबसे ज़ादा रहते हैं तो ये बहुत static काम करता है OI based जिसमें हमें फायदा होता है तो आज से ही इसको use करें practice के साथ और हमें instagram पे बताएं फायदा कैसे हो रहा है कोई भी दिक्कत हो तो हम आपको help करेंगे instagram की link description में वीडियो को share तो कीजिये दोस्तों